Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे दो तरह के कप स्लीव्स बनाना। बहुत इजी तरीके से मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो चलिए फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जी पहला डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर क्या किया है, इसकी कपड़े की ना दो पट्टियाँ काट ली हैं और उसके ऊपर ना मैंने जो है पेपर पेस्टिंग पेस्ट कर दिया आयरन की हेल्प से। और इसकी लंबाई मैंने दस इंच और चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है। फिर हमने देखिए उल्टा करके इसको इस तरह से ऐसे हमने जो है डबल फोल्ड करना है और फिर हम दो साइड इसके जो है सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से। आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग या फिर बुकरम वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, उससे और ज़्यादा स्टिफ बनेगा आपका। अब देखिए दूसरे साइड के साइड को भी हमने इसी तरह से ऐसे दो तरफ से इसको स्टिच कर देना है। ये देखिए इस तरह से। और स्टिच करने के बाद हमने इसको जो है इसके मार्जिन को कम कर देना है ताकि ये हमारा जो है बहुत अच्छे से पलट सके इस तरह से। ये देखिए दोनों को जो है हमने इसी तरह से ऐसे ही कट कर देना है और अब इसको पलट कर जो है हम लोग इसको सीधा कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको सीधा कर लेना है दोनों को ही। पता है कुर्ती वगैरह में ना आजकल काफ़ी ज़्यादा ये मतलब ट्रेंडिंग है और बहुत अच्छी लगती हैं ये वाली sleeves, तो आप लोग उसमें जो है इसको बना सकते हैं। और अगर आपके कॉर्नर्स नहीं निकलते हैं तो कोई नुकीली चीज़ आप लोगों ने लेनी है और उससे अच्छे से जो है कॉर्नर्स बैठा देने हैं। और फिर कॉर्नर को अच्छे से बैठाकर आपने इसके ऊपर जो है एक सिलाई लगानी है और सिलाई बिल्कुल किनारे पर और बहुत ज़्यादा फिनिशिंग के साथ लगाइएगा, क्योंकि जितनी फिनिशिंग के साथ आपकी सिलाई लगेगी उतना ही सुंदर जो है आपकी स्लीव दिखेगी, क्योंकि ये हमारी सामने ही रहेगी। तो देखिए दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा ली है इस तरह से। अब हमने इसको इस तरह से ऐसे रखना है और यहाँ पर जो है हमने इसके एक लेस लगा देनी है। ये देखिए अब दूसरे वाला जो हमारा है इसको भी हमने इस तरह से ऐसे रखना है और यहाँ पर ऐसे लेस लगा देनी है। जो हमारा खुला वाला साइड है ना उस तरफ हमने लेस लगानी है, ठीक है। अब जो भी एक्स्ट्रा लेस है उसको हम कट कर देंगे इस तरह से। अब जो हमारा बाकी का sleeves है ना, मतलब sleeves का जो फैब्रिक है उसको हमने डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड, ये देखिए इस तरह से हमने इसको अंदर की साइड फोल्ड करते हुए इसके ऊपर ऐसे रखना है लेस के ऊपर। ये देखिए इस तरह से। और बिल्कुल किनारे पर हमने जो है फिनिशिंग के साथ सिलाई लगानी है। जितनी फिनिशिंग के साथ अगेन मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि आपकी सिलाई होगी उतनी ही सुंदर जो है आपकी स्लीव दिखेगी। तो देखिए इस तरह से हमने जो है इसको कफ को नीचे की साइड ऐसे लगा दिया है। अब हमने जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको कट कर दिया है। अब इसको डबल फोल्ड कर कर हम जो है इस तरह से ऐसे सिलाई लगा लेंगे। और जितनी जितनी ढीली टाइट आपको sleeves बनानी हो ना उतने ही मतलब लंबाई चौड़ाई रखिएगा अपनी कफ की। अब देखिए आप जो हमारी स्लीव है वो बनकर तैयार है और बहुत ही अच्छी और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश है और बहुत इसमें कम मेहनत है। मेहनत बहुत ज़्यादा कम है लेकिन स्टाइलिश बहुत ज़्यादा ये लगेगी आप किसी भी कुर्ती वगैरह में इसको बनाएंगे तो। तो जी पहला डिज़ाइन हमारा ये वाला था। अब चलिए हम जो है सेकंड डिज़ाइन बनाते हैं। तो जी सेकंड डिज़ाइन बनाने के लिए भी मैंने जो है पहले फैब्रिक के ऊपर जो हमारी पेपर पेस्टिंग होती है उसको पेस्ट कर लिया और इसकी लंबाई चौड़ाई भी जो है मैंने लंबाई दस इंच और चौड़ाई जो है वो तीन इंच रखी है। और ये जो लेस है ना इस इसको ना हम लेस वाला बनाएंगे। तो सबसे पहले देखिए इन दोनों को मैंने इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना है।
ये देखिए, इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से भी हमने इसको ऐसे कट कर देना है और आगे की साइड से ना हमने इसको ऐसे गोलाई करते हुए इस तरह से ऐसे कट कर देना है। ये देखिए, अगर आप लोगों से इस तरह से कट नहीं होता है तो पहले निशान लगा लीजिएगा, उसके बाद कट कीजिएगा। तो देखिए, इस तरह से हमने इसको कट कर दिया है। अब हमने क्या करना है, सीधी साइड सीधी साइड जो हमारी लेस है ना उसको हम लोगों ने अटैच करना है। और जो लेस हम अटैच करेंगे वो जो हमारा मतलब कर्व वाला एरिया है ना, घुमाव वाला जो हमने कट किया है, उस साइड हमने इस लेस को इस तरह से ऐसे स्टिच करना है। और लेस खरीदते वक्त आपने ध्यान रखना है कि जो आपकी लेस हो वो सॉफ्ट हो, वो आसानी से जो है मुड़ती हो, तो वही वाली लेस लीजिएगा आप लोग। स्टिफ रहेगी आपकी लेस तो वो अच्छे से इस पर लगेगी नहीं। तो हमने क्या करना है, दो पीसेस पे हम इस तरह से ऐसे लेस लगा देंगे। ये देखिए, ये देखिए, इस तरह से जो है दो पीसेस पर हमने ऐसे लेस लगा देनी है। तो जी हमारी ये लेस लग गई है। अब हमने क्या करना है, अब जो हमारा एक पीस और पड़ा है जिस पर हमने लेस नहीं लगाई है, उसको इसके नीचे इस तरह से ऐसे रखना है, सीधे से सीधा मिलाते हुए, और पीछे की साइड से इस पर सिलाई लगानी है। जो सिलाई हमें दिख रही है ना, लेस लगी हुई थी, उसी सिलाई पर हमने जो है सिलाई चलानी है। तो देखिए दोनों पर हमने चला दी है। अब जिस साइड से हमारा मतलब घुमाव है उस साइड से हम लोग जो है इस तरह से ऐसे कट्स लगा देंगे। कट लगाने से ना आपका बहुत ईजिली पलट जाएगा और आसानी से बैठ जाएगा, तो कट जरूर लगानी है। और कट लगाते वक्त ध्यान रखना है कि आपकी जो सिलाई है वो कटे नहीं। अब देखिए इसको पलट कर हमने सीधा कर देना है और जो हमारी लेस है वो कुछ इस तरह से दिखेगी। बहुत सुंदर ये दिख रहा था, देख सकते हैं आप लोग। तो दोनों को ही जो है हमने इस तरह से ऐसे पलट देना है। ये देखिए, तो जी दोनों तरफ के जो कफ हैं हमारे वो बनकर तैयार हैं। अब इसके ऊपर भी हमने एक सिलाई लगा देनी है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से बैठ जाए। तो देखिए इस तरह से जो है हमने सिलाई लगा देनी है। दोनों तरफ ही हम इसके जो है इसी तरह से ऐसे ही सिलाई लगा देंगे। और सिलाई अगेन बहुत ज़्यादा फिनिशिंग के साथ, और जितने किनारे पर आप लगा सकते हैं उतने पर लगाने की कोशिश कीजिएगा, तभी आपकी जो स्लीव है वो बहुत सुंदर दिखेगी। तो देखिए अब इस तरह से हमने जो है दोनों पैटर्न बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हमने इस पर जो है जो हमारी एक और मतलब जो हमारी लेस है उसको हमने इसके ऊपर भी अटैच करना है इसी तरह से जैसे हमने पहली वाली में किया था। और अब हल्की सी गैपिंग छोड़कर कि हमारी लेस एक दूसरे के ऊपर चढ़े नहीं, और हमने दूसरे वाले पर भी इसी तरह से ऐसे ही इसी लेस को स्टिच कर देना है। जो भी एक्स्ट्रा है उसको कट कर देंगे। और गाइस sleeves की cuttingandstitching ड्राफ्टिंग मैंने पूरी सीरीज़ बनाई हुई है, तो वो सब आप उसमें देख सकते हैं। अब देखिए हमने जो बाकी का फैब्रिक था हमारी स्लीव का उसको डबल फोल्ड करा है इस तरह नीचे की साइड, और इसको भी हमने जो है इसके ऊपर रखते हुए इस तरह से ऐसे स्टिच कर देना है। ये देखिए इस तरह से अगेन बहुत फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाइएगा, तभी आपकी जो है स्लीव बहुत अच्छी दिखेगी।
तो जी इस तरह से हम इसको जो है कंप्लीट कर देंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हमने कट कर देना है और ये कुछ इस तरह से दिखेगा। और ये ना इस पर जच भी बहुत रहा था क्योंकि वाइट के साथ रेड ना बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। अब ये पूरा डिज़ाइन बनकर तैयार है। इसको हमने इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करना है और जो हमारी फिटिंग की सिलाई है उसको हम लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने फिटिंग की सिलाई लगा देनी है पूरी sleeves पर। और जी बनने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगी। देख सकते हैं आप लोग कितनी सुंदर ये लग रही थी। तो गाइज़ आप लोग दोनों में से मुझे बताना कि आपको ज़्यादा अच्छी कौन सी लगी है। दोनों ही बहुत अपनी अपनी जगह पर अच्छी हैं, लेकिन आप लोगों को कौन सी अच्छी लगी मुझे बताना। और जब भी भी ट्राई करेंगे तो मुझे Instagram पर टैग करिएगा, मैं ज़रूर जो है अपनी स्टोरी पर पोस्ट करूँगी। तो पसंद आई हो वीडियो और हेल्पफुल रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।